अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके लिए ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ, बहुत ही डिलीशियस है। इसको आप सुबह ब्रेकफास्ट में या शाम को भी बना सकते हैं छोटी मोटी भूख के लिए। तो हमने इसके लिए चाहिए दो आलू जिसकी हमने स्किन निकाल दी है। अब इसको हमें स्लाइसेस में कट कर लेना है। आप किसी स्लाइसर से भी निकाल सकते हैं या फिर नाइफ़ से भी कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस तरह से हमें सभी स्लाइस निकाल लिए हैं, ये देखिए। अब इसको हमें पानी में ऐड कर देना है थोड़ी देर के लिए ताकि ये काले ना पड़े, तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो स्टफिंग के लिए हमें चाहिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक कट किए हुए, एक बड़ी साइज़ की प्याज बारीक कट की हुई, आधा कप हरे धनिया बारीक कट किए हुए, एक हरी मिर्च बारीक कट की हुई। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो एक पैन या फिर तवा रख लेंगे, टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और इसमें ऐड कर देना है हमें कटे हुए प्याज। कुछ सेकंड के लिए हल्का सा इसको हम सेक लेंगे। ये देखिए हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं प्याज को। अब इसमें ऐड कर देना है हमें टमाटर, हरी मिर्च और हरे धनिया। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें ऐड कर देना है वन फोर टी स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। वन टी स्पून डालेंगे हम dark soya sauce, one teaspoon vinegar. अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को हमने स्लो टू मीडियम कर दिया है और इसको पकाना है दो मिनट अच्छे से टमाटर गलने तक। ये देखिए अच्छे से टमाटर गल चुके हैं। दो मिनट हमने पकाया है इसको। अब गैस को हम बंद कर देंगे, इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए अब सेम तवा हम फिर से लेंगे और वन टेबल स्पून इसमें ऑयल डालेंगे। आप ऑयल की जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। आप जो आलू के स्लाइसेस लिए थे हमने पानी में से निकाल कर इस पर तो यहाँ हमने सभी आलू के स्लाइसेस लगा लिए हैं। अब इसमें थोड़ा सा दो चुटकी भर नमक डाल देंगे ताकि आलू अच्छे से जल्दी सॉफ्ट हो जाए और इसको कवर कर कर एक मिनट हम स्लो फ्लेम पर पकाएंगे। तब तक हम ये एग का बैटर तैयार करेंगे। तो हमने यहाँ पर तीन एग लिए हैं और एक बोल में इसे तोड़ लेंगे। अब इसमें ऐड कर देना हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर यानी black pepper powder, half teaspoon नमक, अच्छे से मिक्स कर लेना है। आलूओं को पकते हुए भी एक मिनट हो चुका है तो खोल कर देख लेंगे, स्लो फ्लेम पर पक रहे हैं। अब इसमें हाफ अंडे का बैटर डालेंगे। तो हम यहाँ पर हाफ बैटर अभी लगा लेंगे, हाफ हम बचा कर रखेंगे, जब हम इसकी स्टफिंग लगाएंगे तो उसके ऊपर हम डालेंगे। तो अब स्टफिंग लेंगे हम और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और जो हमने हाफ अंडा बचा कर रखा हुआ था वो भी इसको अच्छे से कवर कर देंगे।
बहुत ही easy recipe है, आप बहुत ही क्विकली बना सकते हैं। टू टेबल स्पून हमने इसके ऊपर ऑयल डाल दिया है, कवर कर कर स्लो फ्लेम पर पाँच मिनट एक साइड से सेक लेंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, खोल कर देख लेते हैं। स्लो फ्लेम पर ही आप सेकें ताकि आलू भी अच्छे से इसमें गल जाएं। अब इसको हम फ्लिप कर लेंगे, यानी पलट लेंगे, तो हम इस तरह से इजीली हो जाएगा। और दूसरी साइड से तीन मिनट सेकना है स्लो फ्लेम पर। ये देखिए एक साइड बहुत ही अच्छा कलर आया है। कवर कर कर हम तीन मिनट के लिए सेक लेंगे। तो यहाँ पर तीन मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से दूसरी साइड से भी सिक चुका है, बहुत ही अच्छी खुशबुएं आ रही हैं। तो एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए अब इसको हम कट कर लेते हैं। सर्व करेंगे हम ब्रेड और टोमेटो केचप के साथ। तो इस तरह से आप बनाएं और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।